हेलो दोस्तों, तो मैं धीरज यहाँ पे आप सबका फिर से स्वागत करता हूँ। आज हम लोग एक यूनिक सिचुएशंस के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, कितनी बार होता है कि हम लोग चैप्टर लगाते हैं और जब सवालों की तरफ जाते हैं तो हमें लगता है कि कुछ ना कुछ कॉन्सेप्ट हमने मिस कर दिया है while doing that chapter. Okay, तो इस चीज को ध्यान में रखते हुए हम लोग एक सीरीज चालू कर रहे हैं, जिस सीरीज में हम लोग कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट्स के बारे में डिस्कशन करेंगे जो कि टिपिकली इग्नोर हो जाते हैं और फिर हमको वापस से चैप्टर की तरफ जाके उस कॉन्सेप्ट के बारे में देखना पड़ता है कि भाई ये कैसे चीजें होती हैं। ओके, तो उसी सीरीज में आज पहला वीडियो है जिसमें मैं एक ऐसी सिचुएशन के बारे में बात करूंगा जिसमें कुछ इस प्रकार से चीजें हो रही हैं कि जैसे आप मान लीजिए आपके पास एक बकेट है, ओके, उसका area of cross section A है, ये एक सिलेंड्रिकल बकेट है, ऑलराइट, वो एक स्मूथ सरफेस पे रखा हुआ है। यहाँ पे एक छोटा सा होल किया मैंने और because of that यहां से you velocity से ये जो लिक्विड है यहां से बाहर आने लगता है। ओके, तो उसके बाद क्या क्या चीजें होंगी आप जरा सोचिए इस बारे में। ओके, तो दोस्तों टिपिकली होता क्या है कि हम लोग ये मान लेते हैं कि बकेट हमेशा रेस्ट पे रहेगा। ओके, यूजुअली हमारा बकेट फिक्स रहता है, लेकिन जरूरी तो नहीं है। मान लीजिए अगर ये बकेट एक स्मूथ सरफेस पे रखा हुआ है तो क्या ये बकेट इस तरफ एक्सेलरेट करेगा या नहीं करेगा? आप बस इसको विजुलाइज करिए कि ऐसा होगा कि नहीं होगा, और आप पाएंगे कि इस तरह से डेफिनेटली मूवमेंट स्टार्ट हो जाएगी इस बकेट की। ऑलराइट, और हमें निकालना है एक्सेलरेशन इस बकेट का। ऑलराइट, तो चलिए दोस्तों इस सवाल को लगाने की कोशिश करते हैं। ऑलराइट, तो यहां पर क्योंकि स्मॉल ए कैपिटल ए से बहुत छोटा है, ये एक ओरिफिस की तरह है, तो हम लोग इधर पे which law we can use? Correct, Torricelli's law we can directly use here. Okay, जिन लोगों को टॉरिसेलीज लॉ नहीं पता है, मैं रिकमेंड करूंगा कि आप लोग जो है एनसीईआरटी ठीक से पढ़िए। यहां पर मैंने एज्यूम किया हुआ है कि आप लोगों ने टॉरिसेलीज लॉ तक तो एटलीस्ट फ्लूइड डायनेमिक्स किया ही हुआ है। ओके, चलिए दोस्तों, तो जो वेलोसिटी है वो आती है रूट ओवर टू जी एच। तो इस वेलोसिटी से फ्लूइड बाहर आ रहा है और यहाँ पे हमें निकालना है कि किस एक्सेलरेशन से बकेट आगे तरफ जाएगा। तो एक अजम्पशन यहाँ पर मैं ये ले रहा हूँ कि बकेट जो है, इस बकेट का जो मास है वो इसके लिक्विड के मास के बराबर ही है, मतलब इस बकेट का जो मटेरियल का मास है वो मैं निग्लिजिबल ले रहा हूँ। ओके, और एक और चीज यहाँ पर थोड़ा सा मिसिंग है तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, इस बकेट की ओवरऑल हाइट भी मेंशन होनी चाहिए। तो इस बकेट की ओवरऑल हाइट हम ले लेते हैं कैपिटल एच। ऑलराइट दोस्तों, तो जो मास ऑफ बकेट आएगा वो कितना आएगा, density A into H, right. अब चलिए यहाँ पर आपको सबसे पहले कौन सा कॉन्सेप्ट लगाने की जो है आपको हिंट मिल रही है। आप बस थोड़ा सा दिमाग में जोर लगाइए, आपको समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे कि मान लेते हैं कि स्मॉल एम जो लिक्विड है बाहर आने की कोशिश कर रहा है। ओके, छोटा सा मास है ये, ये बाहर आता है विथ वेलोसिटी यू। तो यहाँ पर इस सिचुएशन को देख के आपको क्या कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है कि आप यूज कर सकते हैं। थोड़ा सा आप जो है इसमें ध्यान से समझेंगे इसको तो आप पाएँगे कि यहाँ पे आप कंजर्वेशन ऑफ लीनियर momentum लगा सकते हैं, क्योंकि हॉरिजॉन्टली अगर मैं स्मॉल एम और ये बकेट के अंदर जो वाटर है दोनों को एक सिस्टम ले लूँ तो हॉरिजॉन्टली कोई फोर्स लग नहीं रहा है। तो मैं जो है momentum स्मॉल एम का लेफ्ट हैंड साइड पे एम इंटू यू माइनस मैंने वेलोसिटी वी ले लिया है इस बकेट का, तो minus capital M into V, ये मेरा फाइनल momentum हो जाएगा। That should be equal to initial momentum. दोस्तों कितना है, जब ये स्मॉल एम बकेट के अंदर ही था तो इसका दोनों का मिला के momentum जीरो ही था, राइट। अब ये हो गई कंजर्वेशन ऑफ लीनियर momentum की इक्वेशन। अब हम इसको डिफरेंशिएट कर देंगे, क्यों? क्योंकि दोस्तों मुझे एक्सेलरेशन चाहिए यहाँ पे, राइट। और मैं ये मान के चल रहा हूँ कि क्योंकि स्मॉल ए कैपिटल ए से बहुत ही छोटा है, ये जो एच है लेवल ऑफ द वाटर से यहाँ पे जो ओरिफिस है इसका जो डिस्टेंस है ये टाइम के साथ बहुत ही स्लोली चेंज करेगा, क्योंकि ये वेलोसिटी जो ऊपर से जो बकेट का जो लेवल है ये जो डिक्रीज हो रहा है इसकी वेलोसिटी निग्लिजिबल मैं मान के चल रहा हूँ as area of cross section is very large. Okay, तो अगर हम इसको माने और इस चीज को डिफरेंशिएट करें तो आप पाएँगे u into d m by d t minus m into d v by d t.
that equal to zero. तो मैंने mass of the bucket almost fix लेके रखा हुआ हूँ और ये जो वेलोसिटी है इफ्लक्स वो भी फिक्स रहेगी। ओके, अब डीएम बाई डी होता क्या है भाई? डीएम बाई डी है मास फ्लो रेट इस ओरिफिस से। वॉल्यूम फ्लो रेट आपको पता ही होगा, एरिया इनटू वेलोसिटी होता है, और mass flow rate density into area into velocity होता है। तो डीएम बाई डी दोस्तों यहां पर हो जाएगा rho area of cross section small a ले लेते हैं ओरिफिस का, into U minus M into dv by D T क्या है दोस्तों, एक्सेलरेशन है जीरो। अब यहां पर मैं थोड़ी बहुत वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देता हूं, मेरे पास आएगा rho A U square minus M rho capital A into H आएगा, तो acceleration is equal to zero. Okay, अब यहां पर एक्सेलरेशन और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन का सिंबल सेम हो रहा है, तो यहाँ पे हम लोग area of cross section of the orifice को एस ले लेते हैं, एस हो जाएगा। ऑलराइट दोस्तों, तो just to get rid of the confusion, अब यू क्या है दोस्तों? यू है मेरा root of two G H, so rho into S into two G H, U square हो जाएगा minus rho capital A H into A equal to zero. अब आप देखेंगे कि आपके पास बड़े आसानी से एक्सेलरेशन की वैल्यू आ जाएगी और यहाँ पे कुछ कैंसिल हो नहीं रहा है, तो मेरा जो एक्सेलरेशन की जो वैल्यू है दोस्तों वो आएगी two S G H divided by A into capital H. Okay, तो इस एक्सेलरेशन से ये बकेट आगे की तरफ मूव करने का ट्राई करेगी। ऑलराइट, तो दोस्तों यहाँ पे थोड़े बहुत वेरिएशन आप देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मान लीजिए ये सरफेस स्मूथ नहीं है, यहाँ पे कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन म्यू गिवन है, तो आपको ये जो एक्सप्रेशन है दोस्तों rho into S into U square, इसको एक फोर्स मान के चलना है इस बकेट के ऊपर इस डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन है, तो ये फोर्स माइनस जो फ्रिक्शन फोर्स होगा that is equal to mass m acceleration. Okay, आपसे कुछ ट्विस्टेड सवाल भी पूछे जा सकते हैं एडवांस एग्जाम में, जहां पे आ, मान लीजिए आपसे पूछा जाए कि इस बकेट की वेलोसिटी क्या होगी जब ये स्मॉल एच हाफ हो जाएगा।
तो उसके लिए हम लोग ऑलरेडी ये जो वेलोसिटी है, सरफेस की वेलोसिटी हमने इग्नोर की हुई थी, लेकिन अब क्योंकि हमें निकालना है कि ये सरफेस का जो लेवल है कब आधा हो जाता है, इसके लिए हमें, हालांकि ये वेलोसिटी निग्लिजिबल है, फिर भी इस वेलोसिटी को निकालना पड़ेगा। तो वो कैसे निकालेंगे हम? हम यहाँ पर A one V one equal to A two V two use करेंगे दोस्तों। So S into U is equal to A into V आ जाएगा यहां से। ओके, अब दोस्तों यहां पर आपको दो तीन चीजें ध्यान रखनी ही पड़ेंगी। जो आपका u है वो हाइट पे डिपेंड हो रहा है, ओके, और जो वेलोसिटी आएगी v वो क्या है, dh by dt है। ओके, तो इस तरह से आप इसको ट्राई कर सकते हैं सॉल्व करने का। और आई होप आप इस कॉन्सेप्ट को तो समझ ही गए होंगे कि जो वाटर अगर ओरिफिस से निकल रहा है तो उसकी वजह से जो remaining portion of the body है वो एक इस तरफ एक फोर्स एक्सपीरियंस करेगी जिसकी वजह से एक्सेलरेशन आएगा। ओके, और उस फोर्स की वैल्यू होगी rho into area into speed of efflux square. Okay, I am assuming, मैं एज्यूम कर रहा हूं कि जो वेलोसिटी है वो हॉरिजॉन्टली निकल रही है। हो सकता है कि आपका जो ओरिफिस है वो इस तरह से आपने एग्जिट करके रखा हुआ है, इस डायरेक्शन में वेलोसिटी निकल रही है, तो आपको इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट लेना पड़ेगा उस क्वेश्चन में। ओके, तो इसके बहुत सारे वेरिएशन हो सकते हैं, आई होप यू अंडरस्टैंड, लेकिन बेसिक कॉन्सेप्ट जो है आज हमने डिस्कस कर लिया है। अब आपके पास जो भी बुक है उस बुक में आप इस तरह के सवाल ढूंढिए और मेरे ख्याल से आप ज्यादा नहीं पाएंगे, सिर्फ तीन चार सवाल ही होंगे इस तरह के, और उसको आप सॉल्व कर लीजिए और उससे आपका ये कॉन्सेप्ट एकदम सॉलिड हो जाएगा। Alright, thanks for watching video, this is Dheeraj signing off.